हेलो गाइस, मैं हूं आपकी Secret Chef Kiran और आज की रेसिपी बहुत ही खास रेसिपी है जो है पनीर की रेसिपी। इस रेसिपी का नाम है Banjara paneer, जो कि बाकी पनीर की रेसिपी से बिल्कुल अलग है। इस रेसिपी का नाम Banjara paneer क्यों है, ये क्वेश्चन आपके मन में होगा। इस रेसिपी को हम बंजारों के स्टाइल में बनाने जा रहे हैं, जैसे कि बंजारा अपनी डिशेस बनाया करते थे। तो चलिए इस रेसिपी को देख लेते हैं, जो कि बहुत ही लेस मसालों के साथ में बहुत ही टेस्टी बनती है।
तो सबसे पहले मैं ले रही हूँ यहाँ पर घर पर बनाया हुआ फ्रेश पनीर। इसे एक लीटर फुल क्रीम दूध से बनाया है मैंने। लॉकडाउन की वजह से आप भी घर पर ही पनीर बनाकर इस्तेमाल करें। ये देखिए, अब हम इसके लंबे लंबे स्लाइसेस कट कर लेते हैं। अब खड़े मसालों में हमें चाहिए दो से तीन लौंग, तीन से चार काली मिर्च, दो छोटी इलायची, शाही जीरा और एक दालचीनी का टुकड़ा, जिन्हें हमें तवे पर भून करके उन्हें कूट करके उसका मसाला तैयार करना है। अब एक पैन गरम होने रख देंगे। इसमें हम लेंगे दो बड़े चम्मच सरसों का तेल और इसे अच्छे से गरम कर लेंगे। तेल अच्छे से गरम हो चुका है। अब हम इसमें ऐड करेंगे वन फोर टेबल स्पून जीरा, दो से तीन खड़ी लाल मिर्च, दो से तीन तेज पत्ते। इन्हें हमें हल्का भून लेना है तेल में। फिर मैं इसमें ऐड करूंगी एक बारीक कटा हुआ बड़े साइज का प्याज। इसमें हम सभी चीज़ें कटी हुई इस्तेमाल करेंगे। फिर हमें आठ से दस लहसुन की कलियां और एक टुकड़ा अदरक का अच्छे से कूट लेना है, क्योंकि बंजारा रेसिपी में हमें किसी चीज़ का पेस्ट नहीं चाहिए। तो इस रेसिपी में हम पेस्ट इसलिए इस्तेमाल नहीं कर रहे हैं क्योंकि बंजारों के पास इतने इक्विपमेंट या बिजली की व्यवस्था उस समय नहीं हो पाती थी, इसलिए हम भी उसी प्रोसेस से इस रेसिपी को बना रहे हैं। अब मैंने यहाँ पे कुटा हुआ अदरक लहसुन ऐड कर दिया है। अब इसे हल्का हल्का हमें भून लेना है। प्याज हल्की गोल्डन ब्राउन हो चुकी है। अब हम इसमें ऐड कर देते हैं दो महीन कटे हुए टमाटर। ये जल्दी पक जाएं इसके लिए एक टिप है कि आप इसी समय इसमें थोड़ा सा नमक ऐड कर दें। चलिए नमक ऐड कर देते हैं। वैसे ये टिप मैं आपको पहले भी बता चुकी हूँ दोस्तों। नमक ऐड करने के बाद हम इसमें ऐड कर रहे हैं बहुत थोड़ी सी हल्दी पाउडर। फिर हम इसे पाँच से सात मिनट के लिए ढककर पका लेंगे। तो जब तक ग्रेवी पक रही है तब तक मैं यहाँ पर दही फेंट लेती हूँ। ये दही मैंने लगभग 200 ग्राम के आसपास लिया हुआ है। चलिए इसे अच्छे से फेंट लेते हैं।
पाँच से छः मिनट हो चुके हैं। अब हम इसे स्पैचुला से थोड़ा सा मैश करेंगे। तो ग्रेवी अच्छे से पक गई है। जैसा कि आप देख सकते हैं कि ग्रेवी ने साइड में ऑयल छोड़ दिया है। अब हम इसमें ऐड कर रहे हैं एक चम्मच धनिया powder, one four table spoon लाल कुटी हुई मिर्च, वन फोर टेबल स्पून जीरा पाउडर और आधा चम्मच हम ले रहे हैं गरम मसाला। इसके बाद जो हमने मसाला कूट करके तैयार किया था फ्रेश वाला, अब हम उसे ऐड कर देते हैं। अब इन सबको हमें दो से तीन मिनट के लिए अच्छे से पका लेना है। तो मसालों की खुशबू आना शुरू हो गई है, मसाले अच्छे से पक गए हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे दही। दही हमें बिल्कुल लो फ्लेम पे या आप गैस से हटा करके पैन को दही ऐड करें ताकि दही फटे नहीं। अक्सर तेज आंच में दही फट जाता है और इसे लगातार चलाते रहें। अब मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक ग्लास पानी और इसे वापस ढक करके हमें पाँच से छः मिनट के लिए पकाना है। तो ये देखिए ग्रेवी हमारी थिक हो चुकी है। अब ये सही टाइम है पनीर ऐड करने का, तो पनीर ऐड कर देते हैं। पनीर को ग्रेवी में हल्का सा मिक्स कर दें। अब मैं इसमें ऐड करूंगी स्वादानुसार नमक, क्योंकि अब हमें एग्जैक्टली पता होगा कि हमें कितना नमक चाहिए। मैं कभी भी किसी भी रेसिपी में शुरू में नमक ऐड नहीं करती। फिर मैं इसमें ऐड कर रही हूँ एक कटी हुई हरी मिर्च, क्योंकि ये मुझे तीखी कम लग रही थी। अब हम लगाएंगे Banjara paneer में स्पेशल वाला तड़का। यहाँ पे मैंने लिया है सरसों के तेल में बहुत थोड़ा सा जीरा। जीरे को अच्छे से भून लेने के बाद इसमें ऐड कर दिए हैं बड़े साइज में कटे हुए टमाटर, प्याज और हरी मिर्च। इन्हें हमें ज़्यादा पकाना नहीं है, एक मिनट के बाद ही हम इन्हें रेसिपी में ऐड करेंगे। तो चलिए पनीर का हाल देख लेते हैं। ये देखिए Banjara paneer बिल्कुल रेडी है। अब हम इसके ऊपर डालेंगे थोड़ा सा कटा हुआ धनिया और अपना वही स्पेशल वाला तड़का। इस तड़के में जो सब्जियों का क्रंच है ना दोस्तों, वो पनीर में बहुत टेस्टी लगता है। तो ये लीजिए Paneer Banjara खाने के लिए बिल्कुल रेडी है। रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो लाइक करना और कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.